Hello friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N note two Android mobile phone में आप अपने फ़ोन का wallpaper change कैसे कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो सेटिंग के इस पेज में आपको डिस्प्ले का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको wallpaper का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। wallpaper के इस पेज में आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, लाइव wallpaper, फ़ोटोज़ और wallpaper. ठीक है, तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए wallpaper यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर जो है ये दूसरा वाला wallpaper मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। इस तरीके से आप चाहे तो फ़ोटोज़ में जाकर भी आप कोई सा भी फ़ोटो या पिक्चर आप उठा सकते हैं। ठीक है, और ये wallpaper यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ है सबसे ऊपर सेट wallpaper. सेट wallpaper पे आपको सिलेक्ट करना है। ये देखिए सेट wallpaper का एक छोटा सा पेज आ गया है। अब यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, होम स्क्रीन, लॉक स्क्रीन या home screen and lock screen. ठीक है, तो यहाँ पर ये तीन ऑप्शन का काम क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। आपका जो मोबाइल का होम स्क्रीन होता है, आप अगर होम स्क्रीन पे सिलेक्ट करते हैं तो ये wallpaper सिर्फ वहीं पे जो है दिखाई देगा। ठीक है, अगर आप लॉक स्क्रीन करते हैं तो जब आपका मोबाइल फ़ोन जब लॉक स्क्रीन मोड पे होगा तो ये wallpaper वहाँ पे दिखाई देगा सिर्फ। ठीक है, अगर आप इसे home screen and lock screen पे सिलेक्ट करते हैं तो ये होम स्क्रीन और लॉक स्क्रीन दोनों ही जगह पे ये वाला wallpaper दिखाई देगा जो आप यहाँ पे सेट कर रहे हैं। ठीक है, तो ये सेटिंग कुछ इस तरीके से काम करती है। अब दोस्तों यहाँ पर जो wallpaper की ये सेटिंग आपके मोबाइल फ़ोन में ढूंढने का एक मैं आपको शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको जो है यहाँ पर मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करिए और यहाँ पर सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन नजर नज़र आता है, सर्च सेटिंग, इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है wallpaper. Wallpaper टाइप कीजिए और यहाँ पर जो है ये देख सकते हैं आप कि लिखा हुआ आ रहा है नीचे की साइड में wallpaper. ठीक है, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना wallpaper पे, तो आपका मोबाइल फ़ोन आपको जो है wallpaper के सेटिंग में आपको डायरेक्टली यहाँ पे लाके छोड़ देगा। ठीक है, जैसे मेरा फ़ोन यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पर आ चुका है ऑप्शन को सिलेक्ट करते ही। तो ये मैंने आपको शॉर्टकट तरीका बताया wallpaper setting को ढूंढने का।